जीवन आपका है तो इसे सफल बनाने की जिम्मेदारी भी आपकी ही है। हेलो एवरीवन, मैं basant मौर्य स्वागत करता हूं आपको हमारे IAS point के यूट्यूब चैनल पे। दोस्तों, आज हम लोग class 7 की chapter number 8 NCERT geography के chapter नंबर 8 को कवर करेंगे इस video में। दोस्तों, अगर आपने हमारे पिछले video को नहीं देखा है तो नीचे डिस्क्रिप्शन में उसका लिंक दिया गया है, जाकर के आप सभी video को आसानी से देख सकते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं हमारा chapter नंबर, एक मिनट रुक जाइए थोड़ा, हम्म, हमारा chapter नंबर 8, हमारा chapter नंबर 8 है मानव पर्यावरण अन्योन्य क्रिया उष्णकटिबंधीय एवं उप-, उपोष्ण प्रदेश। दोस्तों, इस अध्याय में जो भी इम्पोर्टेंट बातें होगी उसको हम लोग कवर करेंगे। देखिए, इसमें यह कहानी है कुछ, तो इस पर कुछ विचार कर लें। देखिए, रेणुका एक लड़की है जो उसके चाचा जो अलग-अलग देशों में अलग-अलग कंट्री में जाते आते रहते हैं और उनकी मरुस्थल, उनकी देख रेख, खान पान, वेशभूषा सब अलग-अलग देश की अलग-अलग तरह की सभी है, होती है। तो उनके पास वो एक पत्रकार होते हैं, अथी फोटोग्राफर होते हैं, तो सभी अलग-अलग देशों की अलग-अलग लोगों की फ़ोटो खींचे रहते हैं, इमेज। तो उन्हीं के माध्यम से वो अपनी भतीजी रेणुका को समझाते हैं। तो यही एक कहानी में समझाया गया है, बट अब हम लोगों को इस पर नहीं ज़्यादा फोकस करना है, हमको इस पर फोकस करना है जो इम्पोर्टेंट बातें होगी, जो अक्सर कॉम्पिटेटिव एग्जाम में पूछी जाती है, उस पर हम लोग ध्यान दे रहे हैं। तो आइए देखते हैं अमेजन बेसिन में जीवन, अमेजन नदी के बारे में। देखिए, उष्णकटिबंधीय प्रदेश कर्क रेखा और मकर रेखा के मध्य में स्थित है। कर्क रेखा और मकर रेखा के बीच में जो हमारी अमेजन नदी है वह स्थित है। अभी मैं आपको मैप के तरफ थ्रू बताऊंगा। भूमध्य रेखा के 10 डिग्री उत्तर से 10 डिग्री दक्षिण के मध्य के उ-, के भाग को भूमध्य रेखीय प्रदेश कहते हैं। अमेजन नदी इसी प्रदेश से होकर बहती है। ध्यान दें, यह पश्चिम, पश्चिम में पर्वतों से निकलकर पूर्व में अंध महासागर में कैसे पहुंचती है, आइए देखते हैं। देखिए, यही है हमारी अमेजन नदी। थोड़ा इस पर और भी फोकस कर लें। जिस स्थान पर कोई नदी किसी अन्य जल राशि में मिलती है उसे नदी का मुहान कहते हैं। अमेजन नदी में बहुत सारी सहायक नदियां मिलकर अमेजन बेसिन का निर्माण करती है। यह नदी बेसिन ब्राजील के भागों, पेरू के कुछ भागों, बेलिली, बे-, बोलीवियो, इक्वाडोर, कोलंबिया तथा वेनेजुएला के छोटे भाग से अपवाहित होती है। क्या आप जानते हैं स्पेन के अन्वेषकों ने इस नदी की खोज की तब सिर पर सुरक्षा कवच, हेडगियर एवं घास के स्कर्ट पहने कुछ स्थानीय आदिवासियों ने उन पर आक्रमण कर दिया। इन आक्रमणकारियों ने उन्हें प्राचीन रोमन साम्राज्य के अमेजोन्स नामक महिला योद्धा के आक्रमण समूह की याद दिला दी। इस प्रकार यहाँ का नाम अमेजन पड़ा। देखिए, जब अमेजन नदी की खोज हुई तो वहाँ के कुछ निवासी थे जो जो खोज करने करने गए थे, वो लोग मूल निवासी, वो लोग आक्रमण कर दिए। देखिए, ये हमारा अमेजन नदी है और इसके देखिए आस पड़ोस जो देश है, देखिए इधर वेनेजुएला है, कोलंबिया है, इक्वाडोर है इधर। तो ये हमारा हो गया पश्चिमी और उत्तरी, उत्तर ये पश्चिम उत्तर में पड़ेगा वेनेजुएला और कोलंबिया। कोलंबिया तो वेनेजुएला तो उत्तर में पड़ेगा, कोलंबिया पश्चिम में पड़ेगा, इक्वाडोर जो है हमारा ये पश्चिम में ही पड़ेगा। तो और देखिए ये हमारी अमेजन नदी यहाँ से निकलती है, यहाँ से निकल करके यहाँ से जाकर प्रशांत महासागर से होकर गिर जाती है। ये है। अब देखिए दक्षिण अमेरिका में अमेजन नदी है, यही दक्षिण अफ्रीका है, ऊपर है हमारी उत्तरी अमेरिका। यहाँ पे देखिए हम लोग सहायक नदियाँ, यह छोटी नदियाँ होती है जो मुख्य नदी से मिलती है। मुख्य नदी अपनी सहायक नदियों के साथ जिस क्षेत्र के पानी को बहा कर ले जाती है वह उसका बेसिन अथवा जल संग्रह क्षेत्र कहा जाता है। अमेजन विश्व का सबसे बड़ा बेसिन नदी है क्योंकि यह सबसे ज़्यादा नदियों का से होकर गुजरती है और सबसे गहरी नदी भी है अमेजन। नील नदी सबसे लंबी नदी है। यहाँ पे देखते हैं जलवायु। जैसा कि हम जानते हैं कि अमेजन बेसिन भूमध्य रेखा के आसपास फैला है तो पूरे वर्ष यहाँ गर्मी एवं नर्म जल होगी, तो यहाँ पे जो जैव विविधता की जो मात्रा होगी वह भी ज़्यादा होगी। यहाँ का मौसम दिन एवं रात दोनों ही समय लगभग समान रूप से गर्म एवं आर्द्र होता है तथा शरीर में चिपचिपाहट महसूस हो, होती है। इस प्रदेश में लगभग प्रतिदिन वर्षा होती है और वहाँ भी बिना किसी पूर्व चेतावनी के दिन का तापमान उच्च एवं आर्द्र अति उच्च होती रहती है। रात के समय तापमान कम हो जाता है लेकिन आर्द्रता वैसे ही बनी रहती है। अमेजन नदी और वहाँ पे जैव विविधता भी ज़्यादा पाई जाएगी। यहाँ पे देखिए इन वर्षावन इन प्रदेशों में अत्यधिक वर्षा के कारण यहाँ की भूमि का संघन वन उग जाते हैं, तरह तरह की वनस्पतियाँ उग जाते हैं, घास मैदान सब चीज़। वन इतने संघन होते हैं कि पत्तियाँ तथा शाखाओं से छत से सी बन जाती है, जिसके कारण सूर्य का प्रकाश धरातल तक नहीं पहुँच पाता है। यहाँ की वन इतना ज़्यादा हो जाती है कि जो सूर्य की प्रकाश होती है वह पेड़ों की पत्तियों की वजह से धरती पर नहीं पहुँच पाती है और यहाँ की भूमि में प्रकाश रहित एवं नम बनी रहती है। यहाँ केवल वही वनस्पति पनप सकती है जिसमें छाया में बढ़ने की क्षमता हो। परजीवी पौधों के रूप में यहाँ आर्काडी एवं ब्रोमीलायड पैदा होते हैं। वर्षावन में प्रजा प्राणी जात की प्रचुरता होती है। टुकन, गुंजन पक्षी, रंगीन पक्षी वाले पंछी एवं भोजन के लिए बड़े चोंच वाले विभिन्न प्रकार के पक्षी जो भारत में पाए जाने वाली सामान्य पक्षियों से भिन्न होती है। वहाँ की तरह तरह के अलग अलग तरह की जो पक्षियाँ होती है, जो वहाँ के जीव होते हैं, वो अलग अलग तरह के पाए जाते हैं। देखिए, यहाँ पाए जाते प्राणियों में बंदर, अस्थाल्द, अश्लाद एवं चींटी खाने वाले टैपीर भी यहाँ पाए जाते हैं। सांप एवं सरीसृप की विभिन्न प्रजातियाँ भी इन वनों में पाई जाती हैं, मगर सांप, अजगर तथा तथा एनाकोंडा एवं बोआ कुछ ऐसी ही प्रजातियाँ हैं। इसके अतिरिक्त हजारों कीड़े मकोड़े भी इस बेसिन में निवास करते हैं। मांस खाने वाले पिरान्या, मत्स्य समेत मछलियाँ की विभिन्न प्रजातियाँ भी अमेजन नदी में पाई जाती है। इस प्रकार जीवों की जैव जीवों की विविधता की दृष्टि से यह बेसिन असाधारण रूप से समृद्ध है। यह है हमारा टैपीर एक जीव है, यह टैकून है, पक्षी है, ये सब अमेजन नदी के बेसिन में पाए जाते हैं। यह देखिए, ब्रोमिलायड एक विशेष प्रकार का एक पौधा है जो अपनी पत्तियों में जल की संचित रखता है। मेढक जैसे प्राणी इन जल की पॉकेट का उपयोग अंडा देने के लिए करते हैं। आइए अब हम जानते हैं, महिलाएं फसलों का ध्यान रखती है। वे मुख्यतः अमेजन बेसिन के जो महिलाएं होती है वो फसलों की ज़्यादा ध्यान रखती है। वो मुख्यतः टेपियोका, अनानास एवं शकरकंद उगाते हैं, शकरकंद उगाते हैं, क्योंकि मछली या शिकार मिलना अनिश्चित होता है। ऐसे में महिलाएं ही अपनी उगाई साग सब्जियां में अपने परिवार का भरण पोषण करती है। वे कर्तन एवं दहन कृषि पद्धति का प्रयोग करती है। इनका मुख्य आहार मेनियोक है, जिसे कसावा भी कहते हैं, तथा यह आलू की तरह जमीन के अंदर पैदा होते हैं। जो संकर शकरकंद होते हैं वह आलू की तरह ही उगते हैं। ये चींटियाँ की रानी एवं अंडकोश भी खाते हैं। काफ़ी, मक्का एवं कोको जैसी नकदी फसलें भी यहाँ उगाई जाती है। अमेजन बेसिन नदी में हम लोग उसी के बारे में ज़्यादा कवर करते हैं। देखिए, वर्षा वन अत्यधिक मात्रा में घरों के लिए लकड़ी प्रदान करते हैं। कुछ परिवार मधुमक्खी के छत्ते के आकार वाले छप्पर के घरों में रहते हैं, जबकि कुछ लोग मला मलोका कहे जाने वाले बड़े अपार्टमेंट जैसे घरों में रहते हैं, जिनकी छत तीव्र ढलान वाली होती है, ऐसे ताकि बारिश पड़े तो वह पानी नीचे की तरफ गिर जाए। अमेजन बेसिन के लोगों को जीवन धीरे धीरे बदल रहा है। पुराने समय में वन के अंदर पहुँचने के लिए नदी मार्ग ही एकमात्र उपाय था। उन्नीस सौ सत्तर में ट्रांस अमेजन महामार्ग बनने से वर्षावन के सभी भागों तक पहुंचना संभव हो गया। अनेक स्थानों पर पहुँचने के लिए हवाई जहाज़ों तथा हेलीकॉप्टरों का उपयोग किया जाता है। इस प्रक्रिया के फलस्वरूप वहाँ का मूल आबादी का उस क्षेत्र से बाहर निकाल कर नए क्षेत्र में बसाना पड़ा, जहाँ वे अपने पारंपरिक तरीके से खेती करते हैं। अमेजन बेसिन में पहले तो जहाज़ वगैरह नहीं था, बट इस समय के बाद उन्नीस सौ सत्तर के बाद से वहाँ पे हेलीकॉप्टर से जहाँ करके वहाँ के जो निवासी थे उनको एक उस जगह से हटा करके दूसरी जगह बसाया गया और अब वो लोग दूसरी जगह रहते हैं, खेती करते हैं। यहाँ देखिए, कर्तन एवं दहन की पद्धति में किसान पहले वृक्षों एवं झाड़ियों को काट कर भूमि साफ करते थे, फिर इनको जलाया जाता था, जिससे पोषक तत्व मिट्टी में मिल जाते थे। इस साफ भूमि को कुछ वर्ष तक फसल पैदा की जाती थी। जमीन के इस टुकड़े के बार बार प्रयोग से मिट्टी में पोषक तत्वों का अभाव हो जाता है, इसलिए इस टुकड़े को छोड़ कर दिया जाता छोड़ दिया जाता है। हैं। इसके बाद फसल उगाने के लिए किसी दूसरे स्थान को साफ किया जाता है। इस बीच पुराने खेतों में छोटे छोटे वृक्ष उग जा उग आते हैं। इस प्रकार मिट्टी पुनः उपजाऊ बन जाती है। तब तब लोग इस भूमि के टुकड़े को पुनः जोतते हैं। देखिए यहाँ पे कुछ बताया गया है, इस पे हम लोग देख रहे हैं। विकास की गतिविधियों के कारण वैज्ञानिक सॉरी विकास की गतिविधियों के कारण जैविक विविधता वाले वर्षावन धीरे धीरे नष्ट हो रहे हैं। ऐसा अनुमान है कि प्रतिवर्ष अमेजन बेसिन के वर्षावन का बड़ा भाग लुप्त होता जा रहा है। आप देख सकते हैं कि वर्षावन के लुप्त होने के व्यापक प्रभाव, वर्षा के कारण मिट्टी की ऊपरी परत देखिए यही है वर्षा के कारण यहाँ पे स्पष्ट रूप से दिखाया गया है। पहले अमेजन बेसिन ऐसे था, अब धीरे धीरे उसके अंदर विकास होते गया होते गया, अब ऐसे हो गया है। प्रकृति का विनाश हो रहा। गंगा ब्रह्मपुत्र बेसिन में जीवन। गंगा तथा ब्रह्मपुत्र की सहायक नदियाँ मिलकर भारतीय उपमहाद्वीप में गंगा ब्रह्मपुत्र बेसिन का निर्माण करती है। यह बेसिन यह उपोषण में 10 डिग्री उत्तर से 30 डिग्री उत्तर अक्षांश के मध्य स्थित है। घाघरा, सोन, चंबल, गंडक, कोसी जैसी नदी की सहायक नदियाँ एवं ब्रह्मपुत्र की सहायक नदियाँ इसमें अपवाहित होती है। एटलस की सहायता से हमको इसको पता लगाना है सारी नदियों को, तो एटलस के माध्यम से यहाँ पे देखिए, ये हमारी गंगा नदी है, ये नेपाल, ये भूटान, ये बांग्लादेश, ये हो गया ब्रह्मपुत्र नदी निकलती है यहाँ से, और यहाँ से होकर के ये बंगाल की खाड़ी में तो जाके गिरते ही है, गंगा भी आके बंगाल की खाड़ी में गिरती है। और यहाँ तिब्बत के मानसरोवर झील से भी हमारी दो नदियाँ, तीन नदियाँ निकलती है। तो ये हम लोग अगले चैप्टर मतलब अगले क्लास में पढ़ेंगे तो बताएं किया जाएगा उस सभी पे मैप के माध्यम से। इस बेसिन की मुख्य विशेषताएं हैं कि मैदानी क्षेत्र में अनेक चाप झील पाई जाती है। यहाँ की जलवायु मुख्यतः मानसूनी है। मानसून में मध्य जून से मध्य सितंबर के बीच वर्षा होती है। ग्रीष्म ऋतु में गर्मी एवं शीत ऋतु में ठंडी होती है। ठंडी शीत ऋतु में तो ठंडी पड़ेगी। भारत का मानचित्र उन राज्यों के नाम बताइए जहाँ गंगा ब्रह्मपुत्र स्थित है। तो बिहार से तो गुजरती है। देखिए यहाँ पे देखिए, ये हमारा हो गया हिमाचल प्रदेश, ये हमारा हो गया उत्तर प्रदेश, बिहार, ये ब्रह्मपुत्र नदी हो गया, पश्चिम बंगाल यहाँ पे हो गया, पश्चिम बंगाल के पड़ गया, ये सिक्किम हो गया, गंगटोक हो गया। तो वहाँ से होकर के हमारी वो नदियाँ निकलती है। बेसिन क्षेत्र में विभिन्न प्रकार के स्थलाकृतियाँ जनसंख्या के वितरण में पर्यावरण की प्रमुख भूमिका होती है। तीव्र ढाल वाले पर्वतीय क्षेत्र बसने के लिए प्रतिकूल, अतः गंगा ब्रह्मपुत्र बेसिन के पर्वतीय क्षेत्र में लोग कम लोग रहते हैं। मानव प्रवास के लिए मैदानी क्षेत्र सबसे उपयुक्त होते हैं। यहाँ जनसंख्या घनत्व अधिक है। यहाँ की मिट्टी उपजाऊ है मैदानी भागों पे। जिन स्थानों पर फसल उगाने के लिए समतल भूमि उपलब्ध है, वहाँ के लोगों का मुख्य व्यवसाय कृषि एवं धान की फसल है। चूँकि धान की खेती के लिए पर्याप्त जल की आवश्यकता होती है, यह उसी क्षेत्र में उगाया जाता है जहाँ अधिक वर्षा होती है। देखिए पहाड़ी मतलब पहाड़ी पे जो लोग निवास करते हैं उनसे अच्छा तो मतलब सुविधा होती है हमको समतल वाले भाग पे, मैदानी भागों पे। तो मैदानी भागों पर हर चीज़ की सुविधाएं हमें उपलब्ध होती है। और धान की खेती के लिए ज़्यादा हमें पानी की आवश्यकता होती है तो वो हमें ऊंचाइयों पर नहीं मिलेगा, वो हमें मैदानी भागों पे ही मिलेगा। यहाँ उगाई जाने वाली अन्य फसलें गेहूँ, मक्का, ज्वार, चना एवं बाजरा हैं। गन्ना एवं जूट जैसी नकदी फसलों भी उगाई जाती है। मैदान के कुछ क्षेत्र में केले के बागान भी देखे जाते हैं। पश्चिम बंगाल एवं असम में चाय के बागान मिलते हैं। बिहार एवं असम के कुछ भाग में सिल्क के कीड़ों का संवर्धन और कर सिल्क का उत्पादन किया जाता है। जो सिल्क होता है उसका उत्पादन बिहार में किया जाता है और असम में। मंद ढलान वाले पर्वतों एवं पहाड़ियों पर वेदिकाओं में फसलें उगाई जाती हैं। जनसंख्या घनत्व का अर्थ क्या होता है? एक वर्ग किलोमीटर क्षेत्र में रहने वाले लोगों की संख्या। उदाहरण, उत्तराखंड का जनसंख्या घनत्व एक सौ नवासी है, जबकि पश्चिम बंगाल का एक हज़ार उनतीस है तथा बिहार का ग्यारह सौ दो है। वह उदाहरण के लिए बताया गया है।
देखिए, विभिन्न भू आकृति के अनुसार वनस्पति भी विभिन्नता पाई जाती है। गंगा ब्रह्मपुत्र के मैदानों में सागवान, साखू एवं पीपल के साथ उष्णकटिबंधीय पर्वतीय पेड़ भी पाए जाते हैं। ब्रह्मपुत्र के मैदानी क्षेत्र में घने बसे के घने झाड़मुड़ पाए जाते हैं। डेल्टा क्षेत्र मैंग्रोव वन से घिरा है। उत्तराखंड, सिक्किम एवं अरुणाचल प्रदेश की ठंडी जलवायु एवं तीव्र ढाल वाले भागों में चीड़, देवदार एवं फर जैसे शंकुधारी पेड़ भी पाए जाते हैं। शंकुधारी पेड़ भी पाए जाते हैं। ये देखिए, ये हमारा हो गया असम में चाय की खेती ज़्यादा होती है, चाय के बागवान। ये हमारा धान की खेती हो गया। तो आप सभी देख सकते हैं। आगे देखते हैं, बेसिन में विविध प्रकार के वन्य जीवन जीव पाए जाते हैं। हाँ, इसमें हाथी, बाघ, हिरण एवं बंदर आदि सामान्य रूप से पाए जाते वाले जीव हैं। एक सींग वाला गेंडा भी ब्रह्मपुत्र नदी के मैदान में पाया जाता है। डेल्टा क्षेत्र में बंगाल टाइगर, मगर एवं घड़ियाल पाए जाते हैं। नदी के खिला नदी के साफ जल झील एवं बंगाल की खाड़ी में प्रचुर मात्रा में जलीय जीव पाए जाते हैं। रोहू, कतला एवं हिलसा मछलियाँ की सबसे लोकप्रिय प्रजाति मछली एवं चावल इस क्षेत्र में रहने वाले लोगों का तो पश्चिम बंगाल का मुख्य भोजन हो गया मछली चावल। तो जो हमारा हमारा गंगा डेल्टा बेसिन जो ज़्यादा बंगाल टाइगर हो है वो ब्रह्मपुत्र नदी जा करके यहाँ पे ही गिरती है। ये हमारा देखिए, इधर देखिए, अब हम लोगों को वेदिकाओं का निर्माण खाड़ी ढलानों की समतल सतह पर सतह बनाकर कृषि करने के लिए होता है। और अक्सर पहाड़ी ढलानों पर सीढ़ीनुमा खेती होती है ताकि बारिश बरसे तो पानी आसानी से नीचे खेतों के सहारे जा सके। यहाँ पे देखिए, गंगा एवं ब्रह्मपुत्र नदी के अलावा जल में अलवण जल में एक प्रकार की डॉल्फिन पाई जाती है जिसे स्थानीय भाषा में ससु अथवा डॉल्फिन कहा जाता है। सुसु डॉल्फिन को हम लोग सुसु कहते हैं। सुसु की उपस्थिति जल की शुद्धता में पता पता चलता है। रसायन की अत्यधिक मात्रा वाले गैर उपचारित औद्योगिक एवं शहरी गंदगी इन प्रजातियों को नष्ट कर देती है और दिन प्रतिदिन डॉल्फिन की प्रजातियाँ हमारे देश से कम होती जा रही है। यहाँ पे एक झील के बारे में बताया गया है। देखिए, एक विनोद है जो मछुआरा है, वह अपने गांव में मछली पालता है और मछली का का व्यापार भी करता है। ये नाविक है, ये उसी के बारे में बताया है। सार्वभौमिक स्वच्छता कवरेज प्राप्त करने और स्वच्छता पर ध्यान केंद्रित करने के लिए प्रयासों के में तेजी लाने के लिए भारत में प्रधानमंत्री 2 अक्टूबर 2014 को स्वच्छ भारत मिशन शुभारंभ किया था। ये बेहद इंपॉर्टेंट है, इसको आप लोग याद कर लीजिएगा। गंगा ब्रह्मपुत्र के मैदानों में कई बड़े शहर एवं कस्बे स्थित है। इलाहाबाद यानी कि प्रयागराज नाम बदल के दिया गया है। कानपुर, वाराणसी, लखनऊ, पटना एवं कोलकाता जैसे 10 लाखों से अधिक आबादी वाले शहर में गंगा नदी के तट पर स्थित है। इन शहरों तथा यहाँ के उद्योगों का गंदा पानी बहकर नदियों में जाता है, जिससे नदियाँ प्रदूषित होती है।
बेसिन में यातायात की सुविकसित तंत्र उपस्थित है। आप देख सकते हैं कि ग्राम गंगा ब्रह्मपुत्र बेसिन में यातायात के चार मार्ग सुविकसित है। मैदानी इलाकों के लोग सड़क मार्ग एवं रेल मार्गों के लिए एक स्थानीय जाते हैं। नदी के तटीय क्षेत्रों में जल मार्ग यातायात का प्रभावशाली माध्यम है। कोलकाता हुगली नदी पर स्थित एक महत्वपूर्ण पतन है। मैदानी क्षेत्र में कई बड़े हवाई पतन भी स्थित है। गंगा नदी के संरक्षण के लिए नमामि गंगे कार्यक्रम का शुभारंभ किया गया है। दोस्तों, अगर आप हमारे यूट्यूब चैनल पर नए होंगे तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और कमेंट कीजिए, लाइक भी कीजिए, शेयर भी कीजिए और जो समझ में ना आए उससे भी पूछिए। पर्यटन इस बेसिन की एक महत्वपूर्ण क्रिया है। आगरा में यमुना के किनारे स्थित ताजमहल, इलाहाबाद यानी प्रयागराज में गंगा एवं यमुना नदी का संगम, उत्तर प्रदेश एवं बिहार में बौद्ध स्तूप, लखनऊ का इमामबाड़ा, असम का काजीरंगा एवं मानस वन्य जीवन अभ्यारण्य, पटना में ये सभी जगह चिड़ियाघर होती है, उसमें सभी जीव जक्षी जीव जंतु पशु पक्षियाँ रखे जाते हैं और जैसे बहुत सारी प्रजातियाँ विलुप्त भी हो चुकी है पक्षियाँ। तो चलिए दोस्तों, हम लोग का आठ नंबर चैप्टर हो गया समाप्त। अब हम लोग अगले video में अगले चैप्टर को कवर करेंगे। तो चलिए मिलते हैं अगले video में। जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।